Hi friends, I am Kumud and you are watching Kumudini's home garden. Friends, आज हम एक Soilmix की बात करेंगे। जो Soilmix मैं आपको दिखाने जा रही हूँ वो All Purpose Soil Mix है और उसको मैंने तो हर एक पॉट में यूज़ किया है और आपको ठीक लगे तो आप भी यूज़ कर सकते हैं। तो उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि हमारे जो मार्केट्स हैं उनमें जो pottingsoil मिलता है वो कैसा है। ये देखिए इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या उसमें हैं। Cocopeat, vermi compost, perlite and vermiculite. और उसमें उन्होंने MIX किया है sand, rice husk, vermi wash and neem खली। और उसका फ़ायदा है it improve soil aeration, improves water holding capacity and it's suitable for all types of plants. अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरा Soilmix कैसे बनता है। ये देखिए, ये है गोबर खाद। आ, इसी में ये दो बल्ब भी मिल गए हैं। तो ये गोबर खाद बिल्कुल अच्छा सड़ा हुआ गोबर खाद है फ्रेंड्स। और Soilmix करने के लिए ये हमने बिछा लिया है यहाँ पे एक प्लास्टिक। तो मैंने कुछ हेल्प ली है अपने माली भैया की। तो ये देखिए, इसमें तीन तरह के खाद मैं मिलाने वाली हूँ। एक हो गया गोबर खाद, ये हो गया वर्मी कंपोस्ट और एक हो गया हमारा घर का खाद जो कि बहुत ही अच्छा घर में ही मैंने बनाया है। तो ये एक एक बकेट मैंने तीनों खाद लिए हैं और तीनों को एक जगह पे प्लास्टिक के ऊपर डाल दिया है। ये देखिए, यहाँ पे ये हमारा गोबर खाद है, फिर ये वर्मी कंपोस्ट है, फिर उसके बाद हमारा जो घर का बना हुआ खाद है वो है। तो वो तीन बकेट वो हो गए फ्रेंड्स। मेजरमेंट के लिए है, आप कोई भी मेजरमेंट ले सकते हैं। और उसमें तीन बकेट ही मैं डालने वाली हूँ मिट्टी। तो ये हमारे गार्डन की सॉइल है और आप चाहें तो अगर आपके पास गार्डन में सॉइल इतनी नहीं है तो आप बाहर से भी मिट्टी ले सकते हैं। अगर आप बाहर से मिट्टी लेते हैं तो उसमें आपको खाद की जो क्वांटिटी है वो आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि बाहर की मिट्टी में तो बिल्कुल भी कोई न्यूट्रिशन नहीं होता, आपके गार्डन की मिट्टी में न्यूट्रिशन होता है। चलिए, जब तक तीन बकेट मिट्टी इकट्ठी होती है तब तक मैं आपको ये सीडलिंग्स दिखा देती हूँ। और ये दो ही दिन में जर्मिनेट हो जाते हैं। और उसके बाद यहाँ पे हैं मटर के सीड्स, ये टाइम लगाएंगे। फिर बीटरूट के सीड्स हैं और ये हैं शलजम के, ये सब टाइम लगाते हैं। तो अभी तक हमने इस soilmixture में डाला है तीन बकेट खाद MIX जो भी आपके पास है, और तीन बकेट उसमें अपनी गार्डन सॉइल। अगर आपके पास गार्डन सॉइल नहीं है, कम है, आपको बाहर से लानी है तो इन that case आप खाद ज़्यादा मिलाइए। और ये देखिए, जो हम पुरानी गमलों में से जो सॉइल निकालते हैं उसमें जो पड़ी हुई रूट्स होती हैं उनको भी हम गमलों के बेस में लगाकर दोबारा से यूज़ कर सकते हैं।
बाद हम इसमें ऐड करेंगे नीम खली। नीम खली बहुत ही उपयोगी चीज़ है गार्डन soilmixture में। ये आपका एक, एक तरीके का फर्टिलाइज़र भी है और ये जो है आपके जो soilmixture है उसमें दीमक वगैरह को दूर रखती है। फिर दूसरे नंबर पे हम इसमें MIX करेंगे <clears throat> बोन मील। बोन मील बहुत ज़रूरी है, ये कैल्शियम और फास्फोरस प्रोवाइड करती है soilmixture में। लेकिन अगर आप बोन मील नहीं डालना चाहते हैं किसी वजह से, तो आप इसमें कैल्शियम की पूर्ति आप इसमें चूना डालकर भी कर सकते हैं। और तीसरी चीज़ हम इसमें डालेंगे फंगीसाइड। फंगीसाइड में आप डालिए ट्राइकोडर्मा या फिर कोई भी आप फंगीसाइड डालिए, मैं ट्राइकोडर्मा यूज़ करती हूँ, ये बायो फंगीसाइड है। अब लास्ट का काम बस रह गया है इसको अच्छे से MIX करने का। फ्रेंड्स, ये जो मिक्सिंग है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इसकी वजह से ही जितने इसमें न्यूट्रिएंट्स अभी सॉइल में हमने डाले हैं वो सारे के सारे जो हैं अच्छे से प्लांट को प्रोवाइड करेंगे और प्लांट उनको एब्जॉर्ब करेगा ठीक से। अगर ये soilmixture ठीक से मिलेगा नहीं, इसकी मिक्सिंग ठीक से नहीं होगी, तो हमारे प्लांट्स ठीक से थ्राइव नहीं कर सकेंगे, ठीक से पनपेंगे नहीं। तो एक बार तो यहाँ मैं अपने माली भैया से इसको अच्छे से MIX करा लेती हूँ। फिर उसके बाद इसको, ये देखिए इसमें छोटे-छोटे पत्थर भी निकलते हैं। जो आप मार्केट से आप खाद खरीदते हैं, वर्मी कंपोस्ट हो या फिर नॉर्मल गोबर का खाद हो, मैन्योर हो, कोई भी, उसमें थोड़े बहुत पत्थर आते ही हैं। तो वो आप इस स्टेज में, फर्स्ट स्टेज में उनको दूर कर लें। उसके बाद आप इनको सैक्स में भर के रख सकते हैं और जब ज़रूरत पड़े तब उस टाइम यूज़ करें। तो ये मिक्सिंग ही टाइम लेती है ज़्यादातर, क्योंकि इसको बहुत अच्छे से MIX करना होता है। ये देखिए इस टाइप से। तो इस काम के लिए मैं अपने माली की हेल्प लेती हूँ फ्रेंड्स। ये काम मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होता है और ये काम ये मेरा माली भैया बहुत अच्छे से कर लेता है। आप भी किसी की हेल्प ले सकते हैं और अगर आप खुद करना चाहते हैं तो खुद भी कर सकते हैं, मुश्किल नहीं है, लेकिन थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है और आसान है बिल्कुल एकदम। जब तक ये soilmix अच्छे से तैयार होती है तब तक मैं आपको ये देखिए अपना अनार का पेड़ दिखा देती हूँ, पोमेग्रेनेट का tree. Isn't it beautiful friends? It is looking so beautiful these days. और ये छोटी सी जो छत साथ में दिखा दिख रही है, इसी में मैं अपनी किचन gardening करने वाली हूँ। बड़ी रूफ पर इस बार मैं नहीं जाऊँगी <laughs> क्योंकि वहाँ चढ़ना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होगा। और ये देखिए ये पोमेग्रेनेट का ट्री कितना सुंदर लग रहा है। उसके साथ ही एक अमरूद का पेड़ है और फिर उससे लगा हुआ ही एकदम एक आम का पेड़ भी है।
और ये देखिए, ये मेरा पेट है, टैंगो इसका नाम है, ये भी यहीं आसपास ही घूम रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं अपनी soilmixture की तरफ। ये बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है और इसको हमने बोरे में भर के रख लेना है। इस टाइप के सैक्स होते हैं जो हर घर में हर गार्डनर के पास होते हैं, तो इनको इसमें भर के रख लीजिए। और जब भी इसकी ज़रूरत हो, जैसे मैं आजकल इतनी रिपॉटिंग कर रही हूँ फ्रेंड्स, तो ये एक ट्रे या कोई भी बर्तन हो जिसमें आप सॉइल को फिर से दोबारा से एक बार मिक्स कर लें, क्योंकि अभी भी इसमें छोटे-मोटे पत्थर हैं जो कि जल्दी में जो माली है वो नहीं निकाल पाया है। तो इन पत्थरों को आप अलग करें और इस सॉइल को अच्छे से तैयार करें फिर से। जितना आप इसको मिक्स करेंगे उतना ये जो soilmix है प्लांट्स के लिए बढ़िया बनेगी और इसकी जो न्यूट्रिशंस इसके अंदर हैं प्लांट्स के लिए वो प्लांट अच्छे से एब्जॉर्ब कर सकेगा। In a way soil has to be बहुत भुरभुरी, पोरस, एकदम वेल ड्रेनिंग सॉइल होनी चाहिए और ऑर्गेनिकली रिच होनी चाहिए। तो ये देखिए इस टाइप की सॉइल हमको चाहिए होती है फ्रेंड्स। तो ये मैं आजकल अपने हर एक पॉट्स में यूज़ कर रही हूँ। और आप बोलेंगे कि ये सॉइल कहीं भारी तो नहीं, कहीं इसको वज़न तो नहीं हो जाएगा। नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। आप इसको थोड़ा डाल सकते हैं, आप इसको पूरा गमला भर के डालिए ही मत। तो आप, क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत फर्टाइल सॉइल है, तो इसको इसको इससे आपको पूरा गमला भर के ज़रूरत भरने की ज़रूरत ही नहीं है बिल्कुल भी। तो ये देखिए इस टाइप से मैंने इतना इतना गमलों को भरा है और ये सॉइल बिल्कुल भुरभुरी है और इसमें जो है ह्यूमस अच्छा है क्योंकि इसमें हमारी खाद ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स आपको ये soilmix कैसा लगा? ये all purpose soilmixture, potting soil, आप कुछ भी बोल सकते हैं इसको, और कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और फ्रेंड्स जो भी इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी gardening.